Padma Meena, government college Kotputli, associate professor. आज के व्याख्यान में मैं आपको ब्रिटिश संविधान जो कि हमारे बीए पार्ट द्वितीय का प्रथम प्रश्न पत्र है, मैं प्रमुख राज व्यवस्थाएँ, उसमें मैं आज आपको ब्रिटिश संविधान क्या है, ब्रिटिश संविधान के का विकास किस तरह से हुआ और ब्रिटिश संविधान के विकास क्रम को हम किन कालखंडों में विभाजित कर सकते हैं, इस पर आज का मेरा व्याख्या व्याख्यान आपके सामने प्रस्तुत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ब्रिटेन को इंग्लैंड, ब्रिटेन या ग्रेट ब्रिटेन के नाम से भी पुकारा जाता है। उसका पूरा, ब्रिटेन का पूरा नाम है ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड का संयुक्त राज्य। यद्यपि नाम में वेल्स और स्कॉटलैंड का उल्लेख नहीं किया गया, लेकिन वेल्स और स्कॉटलैंड के प्रदेश भी इसमें ग्रेट ब्रिटेन में सम्मिलित है। तो ब्रिटेन यूरोप के उत्तर पश्चिम में स्थित एक छोटा सा टापू, इसका क्षेत्रफल दो लाख चौवालीस हज़ार किलोमीटर है और जनसंख्या छः करोड़ पचास लाख से कुछ अधिक है। और ब्रिटेन के से इस लघु आकार ने से सुसंगठित इकाई का रूप प्रदान कर, प्रदान किया है और ब्रिटेन में इस, इसी कारण एकात्मक व्यवस्था सफल रही है। तो ब्रिटिश संविधान एक विकसित संविधान है, इसके चौदह सौ वर्षों के आधार पर अपने वर्तमान स्वरूप को प्राप्त किया है और अब भी ये विकास में है। संवैधानिक विकास की दृष्टि से ब्रिटिश संविधान के इतिहास को छह भागों में बाजा बांटा जा सकता है। एंग्लो सैक्सन काल यानी कि सीमित राजतंत्र की स्थापना। तो विद्यार्थियों, पाँचवीं सदी से एक हज़ार छियासठ ईस्वी तक एंग्लो सैक्सन काल या सीमित राजतंत्र हम जिसे कह सकते हैं, उसकी स्थापना ब्रिटेन में हुई और संवैधानिक विकास का प्रारंभ एंग्लो सैक्सन काल से समझा जा सकता है। इस काल में स्थापित की गई संस्थाओं में दो प्रमुख संस्थाएं हैं, नियंत्रित राजपद और स्थानीय सुशासन की व्यवस्था। एंग्लो सैक्सन राजा की शक्तियाँ असीमित नहीं होती नहीं होती थी और उस पर विटनेजमोट या विटन का नियंत्रण होता था, जो राजा की शक्तियों को असीमित होने से रोकती थी। ब्रिटेन में राजा प्रभावशाली, राजा द्वारा प्रभावशाली सामंतों, सरदारों और विश्व आदि को सम्मिलित किया जाता था। तो ये हुआ एंग्लो सैक्सन काल या सीमित राजतंत्र की स्थापना का काल, जो कि विद्यार्थी पाँचवीं सदी से एक हज़ार छियासठ ईस्वी तक माना जाता है। दूसरा काल था नॉर्मन एनजी एंजीवन काल, यानी कि इसको राजकीय निरंकुशता और सबल केंद्रीय सरकार का उदय का काल माना जाता है और ये एक हज़ार छियासठ ईस्वी से ग्यारह सौ तिरपन तक ब्रिटेन में रहा। और एंग्लो सैक्सन काल की जो व्यवस्था थी वो स्थानीय आधार पर तो संगठित थी, लेकिन राष्ट्रीय आधार पर ये कैसी थी? कमजोर थी, दुर्बल थी। इसलिए कठोर और केंद्रीकृत शासन स्थापित करने का कार्य एक नॉर्मन राजा थे जिनका नाम विलियम था, उनके द्वारा की गई। और विलियम को लगा कि राजाओं की निरंकुशता की मार्ग की बाधा क्या है, विटनेस मोड। उसने विटनेस मोड को समाप्त कर दिया। लेकिन राजा का अधिकार क्षेत्रीय कार्य इतने अधिक बढ़ गए कि नीति निर्धारण और शासन में राजा की सहायता के लिए दो संस्थाओं, मैग्नम कॉन्सिलियम या महान राजपथ और क्यूरिया रेजिस या राज्य परिषद का उदय हुआ। मैग्नम कॉन्सिलियम विटनोजमट की स्थापना थी और क्यूरिया रेजिस कैसी थी? उससे छोटी थी लेकिन अधिक प्रभावशाली संस्था थी। और क्यूरिया रेजिस से प्रिवी काउंसिल प्रिवी काउंसिल से ब्रिटेन का कैबिनेट का विकास हुआ। तीसरा काल था प्लेंटेगेनेट और लंकास्ट्रियन काल या वैधानिक संस्थाओं का हम जिसे काल कह सकते हैं। नॉर्मन काल में राजा द्वारा स्थापित शासन व्यवस्था में हेनरी प्रथम ने सुधार किया और शासन कार्य में कुशलता के लिए क्यूरिया रेजिस के प्रशासन न्याय संबंधी कार्यों में विभाजन कर प्रिवी काउंसिल और एक्सचेकर नाम के रूप में दो संस्थाएँ बनाई गई। इसी काल में सम्राट जॉन को जनता से कर के रूप में बहुत अधिक धनराशि एकत्रित करने की आवश्यकता अनुभव हुई। अतः जनप्रतिनिधियों को बुलाया गया और इस प्रकार प्रतिनिधित्व के बिना कर नहीं, यानी कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन के सिद्धांत का उदय हुआ। और चौथा जो मैग्ना कार्टा है जिसे व्रत अधिकार पत्र कह सकते हैं वो उसका उदय भी इसी काल में हुआ कि ग्यारह सौ उन्नीस में क्या हुआ कि जॉन इंग्लैंड राज, जॉन नामक राजा इंग्लैंड की राजगद्दी पर बैठा। लेकिन सामंतों ने इसे अयोग्य, अदूरदर्शी और अत्याचारी शासक माना क्योंकि ये बहुत अधिक अत्याचारी था और इसके अत्याचार से दुखी होकर उसके विरुद्ध विद्रोह कर दिया सभी सामंतों ने और 15 जून 1215 को रनीमेड नामक स्थान पर उसे एक अधिकार पत्र पत्र हस्ताक्षर करने के लिए विवश किया गया और ये अधिकार पत्र क्या कहलाता है? मैग्ना कार्टा या महान अधिकार पत्र के नाम से विख्यात है और इसे ब्रिटेन के वैधानिक इतिहास में एक महान सीमा चिन्ह माना जाता है। मैग्ना कार्टा ने किन्हीं नवीन अधिकारों को जन्म देने के बजाय सामंतों के उन परंपरा अधिकारों को मान्यता प्रदान की जिन्हें सम्राट जॉन ने भंग कर दिया था। मैग्ना कार्टा ने सामंत वर्ग को जो अधिकार प्रदान किए थे वो धीरे धीरे सामान्य जनता को भी मिल गए। इस प्रकार मैग्ना कार्टा ने राजा की निरंकुशता का अंत कर मर्यादित राजतंत्र और विधि के शासन की स्थापना की और ये सामान्य जनता की स्वतंत्रता और अधिकार का मूल आधार बन गया। इसी काल में पार्लियामेंट का उदय हुआ और इस काल में पार्लियामेंट का भी जन्म हुआ और बारह सौ बासठ ईस्वी में साइमन डी मॉन्टफोर्ड ने पार्लियामेंट की एक बैठक बुलाई थी, लेकिन पार्लियामेंट का उदय बारह सौ पचानवे से माना जाता है, जब सम्राट एडवर्ड प्रथम ने कर प्रस्तावों पर सभी वर्गों का समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से पादरियों और सामंतों के अतिरिक्त नगरों के प्रतिनिधियों को भी बुलाया। इस बैठक को मॉडल पार्लियामेंट कहा जाता है। चौथा काल था ब्रिटिश संविधान के विकास में ट्यूडर काल या पुनः कठोर राजतंत्र की स्थापना काल। ये चौदह सौ पचासी से सोलह सौ तीन ईस्वी तक माना जाता है। चौदह सौ पचासी में इंग्लैंड में हेनरी ट्यूडर आस, आसीन हुआ सत्ता पर और सम्राट ट्यूडर बहुत अधिक योग्य और शक्ति, ट्यूडर सम्राट थे, वो बहुत अधिक शक्तिशाली योग्य थे। उन्होंने सामंतों को नियंत्रित कर स्वेच्छाचारी शासकों की भांति लेकिन जनता के हित को ध्यान में रखते हुए शासन किया। इस काल की महत्वपूर्ण बात यह रही कि राजकीय शक्ति पोप के नियंत्रण से मुक्त हो गई। और पांचवा काल था स्टुअर्ट काल, जिसे कि निरंकुश राजतंत्र, सीमित राजतंत्र के पक्षों में संघर्ष और लोकतंत्र की आधारशिला की स्थापना का काल कहा जा सकता है। ये 1603 से 1714 ईस्वी तक रहा। क्योंकि महारानी एलिजाबेथ के कोई पुत्र या निकट संबंधी नहीं था, इसलिए जब उनकी मृत्यु हो गई तो 1603 में इंग्लैंड का सिंहासन स्कॉटलैंड के राजा जेम्स प्रथम ने संभाला और जेम्स प्रथम की जब मृत्यु हो गई तो उसका पुत्र चार्ल्स प्रथम गद्दी पर बैठा और चार्ल्स प्रथम ने क्या किया, संसद की उपेक्षा कर दी और मनमानी प्रारंभ कर दी और राजा के देवी अधिकारों तथा विशेषाधिकारों पर बल देना प्रारंभ कर दिया। ऐसी स्थिति में उसका संसद से झगड़ा हुआ और सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में संसद चार्ल्स प्रथम से अधिकार याचना पत्र को मनवाने में सफल हुई, जिससे राजा की शक्तियों पर कुछ महत्वपूर्ण प्रतिबंध लग गए। संसद के दबाव में चार्ल्स प्रथम ने अधिकार याचना पत्र को अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी, किंतु अपने वचन को नहीं निभाया। जब संसद ने इसका विरोध किया तो सम्राट ने संसद को भंग कर दिया और 11 साल तक संसद के बिना ही शासन किया। संसदीय नेताओं ने सम्राट की इस निरंकुशता का विरोध किया और इन दोनों पक्षों में सोलह सौ बयालीस से 1645 तक गृह युद्ध चला। इस गृह युद्ध में संसदीय नेताओं की जीत हुई और सम्राट चार्ल्स पर मुकदमा चलाकर सोलह सौ उनचास में उन्हें मृत्युदंड दे दिया गया। इसी काल में गणतंत्र की स्थापना हुई। सोलह सौ उनचास में इंग्लैंड में राजतंत्र तथा लार्ड सभा का अंतर्गत क्रॉमवेल की अध्यक्षता में गणतंत्र की स्थापना की गई और इस समय इंग्लैंड में एक लिखित संविधान भी बनाया, अपनाया गया और सोलह सौ अट्ठावन को, तीन सितंबर सोलह सौ अट्ठावन को क्रॉमवेल की मृत्यु हो गई। पुनः राजतंत्र की स्थापना। गणतंत्र और लिखित संविधान ब्रिटिश निवासियों के स्वभाव के अनुकूल नहीं थे, अतः क्रॉमवेल की मृत्यु के साथ ही इनका अंत हो गया और 1660 में चार्ल्स प्रथम के पुत्र चार्ल्स द्वितीय को गद्दी पर बिठाया गया। उसने सोलह सौ अट्ठावन पिचासी तक राज किया। प्रिवी काउंसिल अब एक बड़ी संस्था हो गई थी, इसलिए चार्ल्स द्वितीय ने सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों की एक समिति से परामर्श लेना प्रारंभ कर दिया, जिसे कबाल कहा जाने लगा। इसी से बाद में कैबिनेट का उदय, उसी से बाद में कैबिनेट का उदय हुआ और चार्ल्स द्वितीय के शासनकाल में हेबियस कार्पस एक्ट भी पारित किया गया, जिसमें ये व्यवस्था की गई कि बिना अभियोग चलाए किसी भी व्यक्ति को नज़रबंद नहीं रखा जा सकता। इसी काल में, इसी समय गौरवपूर्ण क्रांति हुई। गौरवपूर्ण क्रांति ये प्रश्न में विद्यार्थियों प्रश्न आपके परीक्षा में आता है और ये आपके लिए बहुत जानना जरूरी है कि सोलह सौ पचासी में क्या हुआ कि जब राजा चार्ल्स की द्वितीय की मृत्यु हो गई तो उसका बड़ा भाई जेम्स द्वितीय गद्दी पर बैठा।
लेकिन वो उसने तीन साल ही वो शासन कर पाया। उसने क्या किया कि संसद की अनुमति के बिना कानून रद्द करने का अधिकार धारण कर लिया। इससे संसद नेता बहुत अप्रसन्न और जेम्स द्वितीय को सिंहासन से हटाने हेतु उन्होंने ऑरेंज के राजकुमार विलियम तृतीय को इंग्लैंड पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया। विलियम तृतीय ने एक विशाल सेना के साथ इंग्लैंड पर आक्रमण कर दिया। तब जेम्स द्वितीय ने को लगा कि सभी पक्ष ने उसका साथ छोड़ दिया तो वो फ्रांस भाग गया। इस प्रकार बिना किसी रक्तपात के वांछित परिवर्तन हो गया। इसे इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति के नाम से जाना जाता है। इस घटनाक्रम से राजा शासन निरंकुशता रोक ले और संसदीय प्रभुसत्ता की स्थिति का प्रारंभ हुआ तथा एक क्रांतिकारी परिवर्तन रक्तपात के बिना इसलिए इसे गौरवपूर्ण क्रांति के नाम से जाना जाता है। इसी के साथ साथ सोलह सौ नवासी का अधिकार पत्र है, जिसे बिल ऑफ़ राइट्स कहते हैं, उसका भी उदय हुआ। गौरवपूर्ण क्रांति के बाद विलियम और मैरी को ब्रिटेन का शासक बनाया गया। इस अवसर पर संसद सम्राट से अधिकार पत्र मनवाने में सफल हो गई, जिसमें निम्न बातें स्वीकृत हुई कि संसद की पूर्व स्वीकृति के बिना राजा कोई नहीं कर, राजा कोई कर नहीं लगा सकता और राजा को कम से कम एक बार संसद की बैठक अवश्य बुलानी होगी और संसद की पूर्व स्वीकृति के बिना राजा कोई सेना नहीं रख सकता और राजा अपने स्वार्थ पूर्ति हेतु उच्चायोग जैसे किसी नवीन न्यायालय की स्थापना नहीं कर सकता और संसद में जनता के प्रतिनिधियों को भाषण की स्वतंत्रता प्राप्त होगी। इसलिए मुनरो ने इस अधिकार पत्र के महत्व प्रकाश डालते हुए लिखा कि इससे पार्लियामेंट की वैधानिक प्रभुसत्ता की घोषणा की गई। हैनोवर काल, संसद जनतंत्र के विकास, ये सत्रह सौ चौदह से प्रारंभ माना जाता है, जो कि ब्रिटेन के संविधान का विकास का छठा काल था। राजपत्र पर जब संसद की सर्वोच्चता उन्नीस सौ नवासी के अधिकार पत्र से स्थापित हो गई थी, इसलिए सत्रह सौ चौदह में सम्राट साम्राज्ञी एन के मृत्यु पर उत्तराधिकार नियम के अनुसार हैनोवर का जॉर्ज प्रथम ब्रिटेन का सम्राट बना और यहीं से संसदीय जनतंत्र का विकास प्रारंभ हुआ। और संसदीय जनतंत्र का विकास इन चरणों में हुआ कि राजा की वास्तविक शक्तियों का पतन हो गया और मंत्रिमंडलीय प्रणाली का उदय हुआ। ये प्रश्न भी इम्पोर्टेंट है कि मंत्री प्रणाली का उदय किस तरह से हुआ। हैनोवर काल के पूर्व तक क्या था, मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता सम्राट ही करता था और मंत्रिमंडल प्रणाली का पूर्ण विकास नहीं हो पाया था। लेकिन जैसे ही हैनोवर राजा प्रथम आ, क्या थे, अंग्रेजी भाषा से परिचित नहीं थे और इंग्लैंड की राजनीति में उनकी कोई रुचि नहीं थी, इसलिए उन्होंने क्या किया, कैबिनेट की बैठकों में भाग लेना बंद कर दिया और सम्राट ने ह्यूग पार्टी के नेता सर रॉबर्ट वॉलपोल को कैबिनेट की अध्यक्षता का कर्तव्य सौंपा और वॉलपोल ब्रिटेन का एक तरह से प्रथम प्रधानमंत्री बना। धीरे धीरे मंत्रिमंडल प्रणाली का अन्य सिद्धांतों का विकास हुआ और लोक सदन का लोकतांत्रिकरण हुआ। सर्वोच्च सत्रहवीं शताब्दी में ही संसद ने सर्वोच्चता प्राप्त कर ली थी, लेकिन संसद अभी भी पर्याप्त शक्तिशाली नहीं हो पाई थी क्योंकि जनता के एक छोटे भाग का ही प्रतिनिधित्व करती थी। इसलिए संसद के अंदर और बाहर संसदीय मताधिकार को व्यापक करने के लिए आंदोलन चला और इसलिए और दो सुधार, इसलिए अठारह सौ बत्तीस का सुधार कानून पारित हुआ, जिसके द्वारा सीमित रूप में मध्यम वर्ग के लोगों को मताधिकार मिला गया। इसके बाद अठारह सौ अड़सठ अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह सुधार कानून द्वारा मताधिकार को व्यापक बनाया गया और उन्नीस सौ अट्ठाईस के अधिनियम के आधार पर सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को स्वीकार करते हुए इक्कीस साल या इससे अधिक आयु के सभी स्त्री पुरुषों को मताधिकार प्रदान कर दिया गया। और लोग इसी का, इसी के साथ लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियों का पतन हो गया, क्योंकि अठारहवीं सदी तक लोक सदन पर लॉर्ड सभा का ही आतंक छाया था, लेकिन लोकतंत्र के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियाँ कम करना आवश्यक समझा गया। इसलिए अठारह सौ बत्तीस का सुधार कानून लॉर्ड सभा की इच्छा के विरुद्ध पारित हुआ और इसी समय से लॉर्ड सभा की शक्तियाँ इंग्लैंड में कम होना प्रारंभ हो गई। इस प्रकार, इसी प्रकार उन्नीस सौ उनचास के संसदीय अधिनियम से लॉर्ड सभा की शक्तियाँ और भी कम कर दी गई और लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियाँ कम करके इंग्लैंड लोकतंत्र की प्राप्ति, पूर्ण प्राप्ति कर सका। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि लगभग चौदह सौ वर्षों के संवैधानिक विकास के आधार पर ब्रिटेन ने अपनी संवैधानिक और राजनीतिक स्थिति को प्राप्त किया और इस ब्रिटेन के संवैधानिक विकास की मुख्य विशेषता यह है कि यह स्थिर गति और शांतिपूर्ण ढंग से हुआ है और संवैधानिक विकास की दिशा में कुछ बाधाओं रुकावटों के बावजूद राजतंत्र से लोकतंत्र की ओर इसने प्रयाण किया है। धन्यवाद।